अस्सलाम वालेकुम, I am Farhan Meer, founder and CEO of Sharia Wealth. Sharia Wealth is an initiative towards interest free system. आज दोस्तों मार्केट में बहुत अच्छी चाल आई है और ऐसा लग रहा है कि मार्केट का बॉटम बन गया है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि सच में मार्केट का बॉटम लग चुका है या करेक्शन यहाँ से और बढ़ने वाली है। अगर आप ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, तो आपको मार्केट में क्या करना चाहिए, ये कंप्लीट एनालिसिस दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को पूरा देखिए, आपके नॉलेज में जरूर इजाफा होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको ये समझना है कि जो मार्केट में जो करेक्शन आ रही है उसके रीजंस क्या हैं। तो जो दो मेन रीजन है वो ये है, एक तो ईरान इसराइल का वॉर और जो दूसरा रीजन है वो एफ आई एस की कंटिन्यूअसली सेलिंग। और ये दो रीजन डिसाइड करेंगे कि आने वाले टाइम में मार्केट के लिए क्या पॉसिबिलिटीज बन रही है। फिलहाल दोस्तों मार्केट में तीन टाइप की पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट करें जो कि हमेशा एग्जिस्ट करती हैं। सबसे पहला तो एक ये है कि मार्केट में यहाँ ना क्रैश आ जाए। क्रैश का मतलब ये होता है कि आज हम लोग पच्चीस हजार के आसपास है, सीधा सीधा निफ्टी यहाँ से गिरने लग जाए और तीस चालीस पचास परसेंट तक की गिरावट आ जाए। ये एक पहली कैटेगरी के एक पॉसिबिलिटीज है और ऐसे मानने वाले लोग तो बहुत ही कम है। दूसरा जो टाइप के कैटेगरी जो आपका केस बन सकता है वो ये है कि मार्केट ने अपनी यहाँ पे बॉटम लगा ली है चौबीस हजार के आसपास और यहाँ से हम सीधा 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 ऊपर चलेंगे पच्चीस हजार, छब्बीस हजार, सत्ताईस हजार, इस तरीके से हम चलते जाएंगे। एक टाइप के लोग का ये मानना है। और तीसरे टाइप के लोग का ऐसा मानना है कि चौबीस हजार के आसपास एक टेम्पररी बॉटम तो हमारा लग चुका है, जैसे मार्केट यहाँ से गिर रही है, अब एक मार्केट में बाउंस आएगा, फिर मार्केट गिरेगी, फिर बाउंस आएगा और थोड़ी सी time wise price wise correction होगी, उसके बाद मार्केट ये चल देगी। मेरा अगर दोस्तों पर्सनली मानना ऐसा है ना कि मैं थोड़ा सा इस कैटेगरी में लेके अपने आप को ज्यादा इस कैटेगरी में देखता हूँ। उसका सिंपल सा रीजन है ना कि कौन से कैटेगरी में मार्केट जाएगी, ये जो रीजन है ना वही डिसाइड करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं एक रीजन को इसको पकड़ के अगर मैं तीनों सिचुएशन आपको एक्सप्लेन करूं तो ये सिचुएशन क्या है, ईरान इसराइल की वॉर। केस नंबर वन दोस्तों तब बनेगा ना जब ये ईरान और इसराइल की जो वॉर है ना ये एक बहुत ही बड़ा रूप ले ले, ये वॉर में बहुत सारे कंट्रीज डायरेक्टली इनको सपोर्ट करे और वर्ल्ड वॉर थ्री टाइप की सिचुएशन कुछ बन जाए। अगर इतना कुछ बड़ा हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है ये वाली सिचुएशन बिल्कुल बन सकती है। बट पॉइंट ये है कि ऐसा होने का चांसेस क्या है, मेरे ख्याल से ऐसा होने की प्रोबेबिलिटी नॉट इवन वन परसेंट है। बिकॉज आज के दौर में दोस्तों कोई भी दो कंट्रीज ना डायरेक्टली ना जंग नहीं करती है, ठीक है, क्योंकि अब अगर जंग हो जाए ना तो बहुत नुकसान होता है, न्यूक्लियर वेपन है और काफी सारी चीजें हैं। तो हाँ, जहां तक के पीछे से सपोर्ट देने की बात है वो लोग तो करेंगे, और लेकिन बहुत कुछ बड़ा होगा मेरे को ऐसा लगता नहीं है। तो केस नंबर वन ये रीजन की वजह से तो क्रैश होगा चालीस पचास परसेंट ये लगता नहीं है। अब अगर केस नंबर टू की बात करें कि बॉटम अगर बन गया तो इसके लिए तो ये ये होना चाहिए कि इसराइल और ईरान की वॉर भी खत्म हो गई, ठीक है, वॉर तो अभी खत्म नहीं हुई है, इसलिए हम ये बोलना बहुत बहुत जल्दबाजी है कि बॉटम यहाँ पे बन चुकी है, ठीक है। अब केस नंबर थ्री क्या बनेगा आपका कि अगर ये जो वॉर है ना ये चलती रहे और जैसे कि जो रशिया और जो यूक्रेन की वॉर जो चल रही है पिछले एक साल से चल रही है, दो साल हो गए इनफैक्ट, चलिए कुछ उस टाइप की जो सिचुएशन अगर बन जाए ना तो आप बोल सकते हो कि केस नंबर थ्री में मार्केट चली जाए, जिसकी पॉसिबिलिटीज मेरे ख्याल से आज के दौर में बहुत ज्यादा है। देखिए ये जो वॉर है ना ईरान और इसराइल का, ये all of a sudden market कोई कोई शॉक नहीं है। पिछले एक साल पहले मेरे ख्याल से सात अक्टूबर सात अक्टूबर दो हजार तेईस को हमास और इसराइल के बीच में पंगा हुआ था, है ना, और इनफैक्ट इसराइल और फिलिस्तीन की वॉर तो बहुत लंबे से चल रही है। तो हमास और जो इसराइल का वॉर जो हुआ था ना, वहां से प्रॉब्लम ज्यादा एस्केलेट हो गई और ईरान भी अब इस जंग में लड़ा है। हाँ, नया सिर्फ ये है कि ईरान इस जगह में आया हुआ है। अब ईरान ने करीब डेढ़ सौ ढाई, करीब डेढ़ सौ के आसपास मिसाइल इसराइल पे डाले हुए हैं और ये चीज एक्चुअली दो चार महीना पहले भी हुई थी। तो ईरान आया, ये डेवलपमेंट है, बट ये वॉर डायरेक्ट ऐसी बड़ी कुछ बनेगी, डायरेक्ट खत्म होगी ऐसा लगता नहीं है। एक कोल्ड वॉर टाइप की चल जाएगी जैसे यूक्रेन और रशिया में चल रही थी। और अगर ऐसा चलता है ना तो मेरे ख्याल से ये टाइप की सिचुएशन मार्केट में बन सकती है कि एक शॉर्ट टर्म का बॉटम तो मार्केट ने लगा लिया जो, जो पच्चीस हजार के आसपास है, टू बी वेरी स्पेसिफिक चौबीस हजार आठ सौ के आसपास है। अब यहाँ से मार्केट, ये पच्चीस हजार है, अब यहाँ से मार्केट एक बाउंस लेगी, फिर गिरेगी और इस तरीके से करेक्शन ये रीजन की वजह से मार्केट में बन सकती है। अब जो दूसरा जो रीजन है ना, एफ I S की कंटिन्यूअसली सेलिंग। अब ये क्या सीन है, देखिए एक अगेन तीन केसेस में अगर हम डिवाइड करें तो एफ I S की जो सेलिंग, अगर आपको लगता है कि एफ I S जो है, जो गोरे हैं, वो इंडिया में कभी लौटेंगे नहीं या लंबे टाइम तक नहीं लौटेंगे, तो आप समझ सकते हो कि ये वाली सिचुएशन बनेगी। बट ऐसा फिलहाल तो लग नहीं रहा। पहले तो आप समझिए कि एफ I S cell क्यों कर रहे हैं, तो उसका सिंपल सा रीजन ये है ना कि एफ I S जो है ना, पैसा यहाँ से निकाल के ना चाइनीज मार्केट में डाल रहे हैं। पिछले दो हफ्तों में Chinese market is up by 25%, SSC complex composite, SSC composite नाम की इंडेक्स है, वो 25% अप है पिछले दो हफ्तों, दो हफ्तों में। तो एक्चुअली सीन क्या हुआ था कि लास्ट मंथ में ना यूएस फेड ने रेट कट काटे थे। जैसे ही रेट कट काटे यूएस फेड ने, मतलब जो यूएस में इंटरेस्ट रेट सस्ते हो गए। अब जैसे इंटरेस्ट रेट सस्ते हो जाएंगे तो वहां पे जो यूएस में एफडी करेगा उसको रिटर्न कम मिलेगा। तो वो केस में क्या करते हैं, जो गोरे हैं ना वो पैसा अपना निकाल लेते हैं क्योंकि एफडी के रेट कम हो गया, और इमर्जिंग मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अब इमर्जिंग मार्केट में उनके पास ऑप्शन क्या है, चाइना का है, इंडिया का है, और बहुत है, बट मेजर इकोनॉमी चाइना और इंडिया है। अब जो चाइना की जो मार्केट है ना वो पिछले बीस पच्चीस सालों से चली नहीं है, ठीक है, तो पैसा पूरा इंडिया में आ रहा था। But all of a sudden क्या हुआ, लास्ट वीक दो हफ्ता पहले चाइना की सरकार ने क्या किया, एक स्टिमुलस पैकेज दे दिया, मतलब वहां की कंपनीज को थोड़ी सी राहत दे दी। तो जैसे स्टिमुलस पैकेज दिया ना, तो जो गोरे हैं उनको चाइना अट्रैक्टिव लगने लगा। इसके लिए इन्होंने क्या किया, अपना पैसा चाइना में इन्वेस्ट करने लगे, इंडिया से थोड़ा सा पैसा इन्होंने रोका। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये वाली सिचुएशन में क्या निफ्टी, क्या ये गोरे जो हैं क्या हमेशा चाइना में इन्वेस्ट करेंगे? उसका आंसर है नहीं। उसका रीजन नहीं इसलिए है ना क्योंकि आप समझिए ना कि शॉर्ट टर्म में तो सब चीजें होती है, लॉन्ग टर्म में पैसा वहीं पे चेस होता है जहां पे ग्रोथ है। तो अगर आप इंडिया और चाइना को कंपेयर करोगे, आप बोलोगे फिर चाइना में भी तो ग्रोथ है ना, चाइना में भी ग्रोथ है, इंडिया में भी ग्रोथ है, बट प्रॉब्लम है ना कि चाइना की जो मार्केट है ना बहुत ज्यादा रेगुलेटेड मार्केट है, वहां पे क्या होता है ना पता नहीं चलता। एक दिन मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक दिन all of a sudden China की मार्केट ने अनाउंस क्या कर दिया मालूम है, जितने भी इस कंपनी में, एक कोई कंपनी थी, बहुत पुरानी बात है, कंपनी में जो भी गोरे हैं ना, जो बाहर वाले हैं ना, वो बेच नहीं सकते, है ना। तो वो जो है ना चाइना में जो रूल्स एंड रेगुलेशन ऐसे है ना, जिसकी वजह से ना चाइनीज मार्केट ना बहुत ही ज्यादा परफॉर्म नहीं करती है, प्लस ज्यादा इन्वेस्टर लोग उसमें इन्वेस्ट करने में भी इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं। दैट इज द रीजन आप देख सकते हो कि चाइना एज अ कंट्री तो ग्रो कर रहा है, बट ये आपका जो टॉप लगा हुआ है, ये लगा हुआ आपका सन 2008 में जो आठ में जो टॉप लगा था ना, वो आप देख सकते हो कि करीब करीब 6100 के आसपास है, और आज 2024 चल रहा है, it's been 16 years, still market अभी 3400 के आसपास है। तो चाइनीज एज अ मार्केट बहुत ज्यादा परफॉर्म नहीं करते, और यही जो शॉर्ट टर्म है ना उसमें आप देख सकते हो, ये देखो ये हुआ है स्टिमुलस पैकेज की वजह से। तो जो इकोनॉमी है ना चाइनीज, ये बहुत ही ज्यादा आप बोल सकते हो रेगुलेटेड है, इसमें ना गवर्नमेंट कुछ भी डिसीजन लेती है, इसलिए ना इस मार्केट में ज्यादा पैसा लोग लगाना नहीं चाहते Stock Market में, और जब वो ज्यादा पैसा लगाते नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट परफॉर्म नहीं करती है। तो क्वेश्चन ये है कि जो एफ की सेलिंग हो रही है, जो चाइनीज मार्केट में पैसा जा रहा है, क्या हमेशा जाएगा? हमेशा जाएगा तो ये सिचुएशन बनेगी, नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा भाई? वहां पे बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, तो इवेंचुअली पैसा वापस आ जाएगा। बॉटम मेड मतलब पैसा क्या कल ही से वापस आएगा? नहीं, क्योंकि अब शॉर्ट टर्म में अगर एफ को मार्केट अगर अट्रैक्टिव लग रहे हैं ना तो ठीक है, लग रहे हैं तो भाई थोड़ा टाइम हो सकता है कि मार्केट में से पैसा वहां जाए और इवेंचुअली द पैसा वापस इंडियन मार्केट में आ जाएगा। Again that supports our case number three. Case number three अगर आप देखोगे ना तो वही है केस नंबर थ्री है कि मार्केट यहाँ से सीधा नीचे निकल गई, जिसका चांसेस मेरे को लगता नहीं। डिबेट केस नंबर वन और टू में। केस नंबर टू आपका क्या है कि ये ऐसा यहाँ से हो गया, बस ये ऐसा चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया और इस तरीके से मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी। ये आपका बन जाता है केस नंबर टू। अब जो इंपॉर्टेंट है वो है केस नंबर वन। अब केस नंबर वन मेरे ख्याल से क्या हो सकता है कि मार्केट यहाँ से एक बार बाउंस ले ले और जो इंपॉर्टेंट लेवल है मार्केट के लिए वो ये लेवल के आसपास है, मतलब पच्चीस हजार पांच सौ के आसपास। सो पच्चीस हजार पांच सौ के आसपास मार्केट थोड़ा सा टाइम पास करे और वहां से गिरे, ठीक है। मैं एक्चुअली ये चाहता हूँ ना कि ये रेंज में एक थोड़ा सा टाइम मार्केट का निकले, टाइम निकले, प्राइस निकले, करेक्शन होए, ठीक है, ऊपर जाए नीचे आए, ऊपर जाए नीचे जाए, और थोड़ा सा बेस बिल्डिंग फॉर्मेशन हो, कुछ करेक्शन हो और उसके बाद मार्केट निकले ना, तो ये मार्केट को मेरे ख्याल से मार्केट की सेहत के लिए अच्छा है। तो अब ये जो इनिशियल जो यहाँ पे जर्क है इसका एक बाउंस आना चाहिए। ये बाउंस आपका रहेगा पच्चीस हजार पांच सौ के आसपास। पच्चीस हजार पांच सौ के आसपास मार्केट थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करे और उसके बाद अगर ये मार्केट पच्चीस हजार पांच सौ के पास से सीधा ऊपर निकल जाती है तो आप समझिए कि मार्केट केस नंबर टू बन गया, मतलब ये जो बॉटम था वो बॉटम कंफर्म हो गया और पच्चीस हजार पांच सौ के ऊपर मार्केट निकल गई, तो आप समझ लो मार्केट ने अपनी बॉटम लगा ली है। But as of now by looking at the situation मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से एक छोटी सी करेक्शन आपको ट्रिगर होनी चाहिए। अब वो करेक्शन कितनी ट्रिगर होती है, क्या होती है, वो आने वाले टाइम में देखेंगे। जब मार्केट यहाँ पहुंचेगी ना तो इस दौरान से अगेन जब अपना जो इसराइल और हमास की जो इसराइल और ईरान की जो वॉर है ना एंड एफ की सेलिंग, ये जो रीजन है इसको एनालाइज करना पड़ेगा। अगर वो रीजन कम होते हुए लग रहे हैं तो आप बोल सकते हो कि मार्केट अपनी बॉटम लगा चुकी है और यहाँ से मार्केट निकल जाएगी। और अगर वो रीजन यहाँ से बढ़ते हुए दिखते हैं तो मार्केट यहाँ से नीचे चलने को तैयार हो जाएगी। तो बेसिकली अब any in any case the first target for the Nifty is 25,500। ये लेवल के आसपास आपने अपने आप को थोड़ा सा देखना है, ध्यान देना है। यहाँ से मार्केट निकल गई तो आप बोल सकते हो फाइनल बॉटम लग गई है। बॉटम का देखो प्रॉब्लम ये होता है ना कि लगने के बाद पता चलती है, ठीक है। अब एज ए ट्रेडर अगर आप हो तो आपको करना क्या है, देखिए एज ए ट्रेडर अगर हाँ तो एक पोजीशन आपकी यहाँ पे इनिशिएट होना जरूरी था। क्यों? क्योंकि अगर आप शॉर्ट टर्म के भी इसके चार्ट देखोगे ना तो मार्केट एक्सट्रीमली ओवर सोल्ड हो चुकी थी और इतना गिरने के बाद एक बाउंस तो मार्केट ने देना ही था, ये बात तो ऑलमोस्ट तय थी। तो शॉर्ट टर्म में आपकी पोजीशन यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है।
उसमें आप जो भी स्टॉक्स वगैरह अपने हिसाब से देख सकते हैं। और आप इसके आसपास एक ऐसे लेवल बनेंगे ना, जब आप प्रॉफिट बुकिंग के आसपास आप देख सकते हो, ये लेवल के आसपास डिसाइड होगा कि मार्केट क्या करेगी। तो ट्रेडर हो तो मैंने बता दिया इसके नीचे जाने लगा तो फिर एग्जिट है, क्योंकि इसके नीचे जाने लगेगा तो फिर जो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा मार्केट के लिए वो चौबीस हजार के आसपास है, जो कि फाइनल बॉटम में पूरी करेक्शन की लग सकती है वहां पे। ऊपर जाने लगा, ये लेवल क्रॉस किया तो अगेन एक बोल सकते हो कि आप नई तेजी यहाँ बनने को तैयार है। तो ये ट्रेडर के लिए इंपॉर्टेंट लेवल मैंने बता दिया। अब अगर आप इन्वेस्टर हो तो देखिए, इन्वेस्टर हो तो एक जो है ना इंस्टॉलमेंट आपकी इस लेवल के आसपास लग जानी चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि मार्केट ने अभी करेक्शन कंप्लीट नहीं की है, लेकिन सीन क्या है, हमारे हमारे को लगने से कुछ नहीं होता इस मार्केट में, है ना। मार्केट के अपने रूल्स हैं, मार्केट के अपने अपने कायदे हैं, अपने कायम, अपने नियम है। आज इतना पैसा लग रहा है ना मार्केट में कि वो खरीदारी आई जाती है कोई भी लेवल पे। तो जो भी है, तो एक एक लेवल पे आपका इंस्टॉलमेंट यहाँ लगना चाहिए। दूसरा कब लगेगा? अगर पच्चीस हजार पांच सौ के ऊपर मार्केट निकल के सस्टेन कर ली तो आप समझ लो बॉटम लग चुके हैं, जो भी आपका पैसा लगाना है लगा लो। या एक तो इंस्टॉलमेंट लग चुका है, अब यहाँ से अगर मार्केट नीचे जाएगी तो आप बोल सकते हो कि चौबीस हजार के आसपास, या उसके लिए भी इंपॉर्टेंट लेवल बनेगी पहले तो चौबीस हजार पांच सौ, चौबीस हजार पांच सौ के आसपास आप दूसरी इंस्टॉलमेंट लगाने की प्लान कर सकते हो। तो अगर आप इन्वेस्टर हो तो आपको इस तरीके से इस मार्केट को देखना है। आने वाले टाइम में दोस्तों इसको एनालाइज करेंगे और देखेंगे क्या हो सकता है, बट एज ऑफ now तो इमीडिएट ऐसा लगता है कि चौबीस हजार पांच सौ, पच्चीस हजार पांच सौ तक तो मार्केट जाएगी और उसके बाद देखते हैं इस मार्केट में आ, क्या होने की पॉसिबिलिटीज हैं। तो ये दोस्तों हमारी तरफ से एक छोटी सी एनालिसिस है। मार्केट में क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो वक्त बताएगा। हम अपने एनालिसिस कर सकते हैं, उस हिसाब से अपने डिसीजन ले सकते हैं, अपने डिसिप्लिन मेंटेन कर सकते हैं। ट्रेडर है तो स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हैं, इन्वेस्टर है तो जब भी डिप मिलती है उसमें इन्वेस्टमेंट करने की सोच सकते हैं। तो हम अपनी प्लानिंग कर सकते हैं दोस्तों, मार्केट की प्लानिंग हमने नहीं करनी, मार्केट की प्लानिंग मार्केट को दे दीजिए। इस गिरावट में आपको अगर नहीं समझ में आता कि कौन से स्टॉक में इन्वेस्ट करूं, है ना, क्योंकि कुछ स्टॉक बहुत ज्यादा गिर चुके हैं, रेलवे डिफेंस वगैरह स्टॉक तो चालीस पचास परसेंट तक गिर चुके हैं। तो मेरी तो सजेशन होगी कि म्यूचुअल फंड के थ्रू जाओ। म्यूचुअल फंड में एक बास्केट है, उसमें छोटा मोटा भी अमाउंट डाल दोगे, दस बीस हजार पचास हजार भी डाल दोगे तो पूरे स्टॉक में आपका एवरेज हो जाता है। दस बीस पचास हजार आपने डालने, आपके बीस पच्चीस स्टॉक बचे हैं पोर्टफोलियो में, तो कौन से स्टॉक में डालोगे, कुछ बढ़ रहे हैं कुछ गिर रहे हैं, है ना। और ये टाइप पे बहुत ज्यादा सिचुएशन डिफिकल्ट हो जाती है पोर्टफोलियो को मैनेज वगैरह करना। इसलिए मेरी एक आम इंसान को तो ये राय होती है कि म्यूचुअल फंड का रूट ले लो, एक्सपर्ट है उनको अपना काम करने दो, आप अपना काम करो, ज्यादा सुकून से कर सकते हो। बाकी अगर आपने खुद से करना है तो एनालिसिस मैंने बताई है, इसको ऐसा सीखने की तरह से लीजिए, समझने की तरह से लीजिए और अप्लाई कीजिए। हंड्रेड परसेंट टाइम कोई भी सही नहीं हो सकता, हम लोग तो हमेशा प्रोबेबिलिटी पे काम करते हैं, तो इसको इस तरीके से आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। So that's it for this video. बहुत जल्दी में तो अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।